यदि आप whatsapp यूज़ करते हैं तो ये तीन सेटिंग आपको अपने whatsapp में ज़रूर से चालू करके रखनी चाहिए। आपने whatsapp चैट लीक से रिलेटेड काफ़ी सारी न्यूज़ तो सुन ही रखी होगी, तो इस वीडियो में जो मैं आपको तीन सेटिंग बताने वाला हूँ, इन तीनों सेटिंग की मदद से आप अपने whatsapp को fully secure कर सकते हैं। कोई भी आपके परमिशन के बिना आपके whatsapp का एक्सेस नहीं ले पाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको अपने whatsapp में जाना है, यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पर आपको अकाउंट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको जाना है। अब आपको यहाँ पर security का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपके ये ऑप्शन बंद होगा तो इसे आपको यहाँ से चालू कर देना है। इसे चालू करने से होगा क्या कि यदि कभी भी आपके whatsapp का एक्सेस किसी दूसरे के पास पहुँच जाता है तो आपके whatsapp कॉन्टैक्ट में जितने भी नंबर हैं उन्हें whatsapp अलग से एक मैसेज करके बता देगा कि आपके whatsapp का एक्सेस किसी दूसरे के पास पहुँच गया है। अब आपको जो दूसरी सेटिंग अपने whatsapp में करनी है वो है टू स्टेप वेरिफिकेशन। आपको अपने whatsapp में टू स्टेप वेरिफिकेशन लगाना है, इसके लिए आपको यहाँ से बैक जाना है। यहाँ पर आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे और आपको इसे इनेबल कर लेना है। इसे इनेबल करने के बाद आपके पास सिक्स डिजिट का एक कोड आ जाएगा। जब तक आप उस कोड को किसी को नहीं देंगे तब तक कोई भी आपके whatsapp का एक्सेस नहीं ले पाएगा। अब जो तीसरे नंबर की सेटिंग है इसे तो आपको अपने whatsapp में ज़रूर से चालू करके ही रखना है। यहाँ से जाना है बैक, then privacy वाले ऑप्शन पे आपको चले जाना है। अब आपको यहाँ पर प्रोफाइल फोटो का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं कि वो अपनी प्रोफाइल फोटो को एवरीवन पे सेलेक्ट करके रखते हैं। इस गलती से आपको बहुत बड़ा हर्जाना भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि एवरीवन पर सेलेक्ट करने से आपकी प्रोफाइल फोटो का कोई भी स्क्रीनशॉट ले सकता है, कोई भी उसे देख सकता है। इवन उस फोटो को गूगल पे रिवर्स सर्च करके आपकी वो सारी डिटेल भी निकाल सकता है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपको यहाँ पर एवरीवन से हटा के अपनी जो प्रोफाइल फोटो है सिर्फ अपने कॉन्टैक्ट को शो करिए। यहाँ पर आपको माई कॉन्टैक्ट ऑप्शन को ही सेलेक्ट करके रखना है। अब जो नंबर आपके फ़ोन में सेव है सिर्फ उन्हीं को आपके whatsapp की प्रोफाइल पिक्चर दिखाई देगी और कोई भी बाहर वाला आपकी प्रोफाइल फोटो को नहीं देख पाएगा। तो इन तीनों सेटिंग की मदद से आप अपने whatsapp को fully secure रख सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं ऐसे ही अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।